दोस्तों, आम के पेड़ पर मंजर लगने लगे हैं। मंजर देखकर किसानों के चेहरे खिल गए हैं। आम के पेड़ पर मंजर लगने के साथ ही कीट रोगों का प्रकोप भी बढ़ जाता है। दोस्तों, अब समय आ गया है कि आप आम के मंजरों की देखभाल शुरू कर दें। कभी-कभी ऐसा देखा गया है कि आम के पेड़ पर मंजर तो बहुत आते हैं, परंतु फल कम ही लगते हैं। दोस्तों, आम में फलों का झड़ना एक गंभीर समस्या है। आपको बता दूँ, आम में लगभग निन्यानवे प्रतिशत फल विभिन्न चरणों में गिर जाते हैं और केवल दशमलव एक प्रतिशत फल ही परिपक्व अवस्था तक पहुँच पाते हैं। दोस्तों, आज हम जानेंगे आम में फूल और फल झड़ने के पीछे प्रमुख कारण क्या है और इसका प्रबंधन कैसे किया जाए। दोस्तों, आम में फूल और फल झड़ने के पीछे पहला प्रमुख कारण नमी की कमी है। उच्च तापमान तथा तेज हवाओं के चलने से नमी का अधिक वाष्पीकरण होता है, जिससे पत्ते मुरझा जाते हैं और फल गिरने की समस्या उत्पन्न हो जाती है। दोस्तों, आम के दशहरी किस्म पर किए गए एक शोध के अनुसार यदि पेड़ की नियमित सिंचाई की जाए तो इस समस्या को कम किया जा सकता है। तो आम में फूल और फल झड़ने के पीछे दूसरा प्रमुख कारण पोषक तत्वों की कमी है। तेजी से बढ़ रहे फूलों और फलों के विकास के लिए अधिक पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। ऐसे में यदि फलों को नियमित और संतुलित मात्रा में पोषक तत्व न मिले तो वे वृक्षों से गिर जाते हैं। तो जल के अभाव में भी पोषक तत्वों का भूमि से पर्याप्त मात्रा में अवशोषण नहीं हो पाता है, जिसके कारण से फल और फूल वृक्ष से गिरने लगते हैं। तो आम में फूल और फल झड़ने के पीछे तीसरा प्रमुख कारण कीट और बीमारियाँ हैं। आम में अनेक प्रकार के कीट लगते हैं, जैसे कि मिलीबग, हॉपर इत्यादि। साथ ही आम में अनेक तरह की बीमारियाँ भी लगती हैं, जैसे कि पाउडरी मिल्ड्यू, एंथ्रेक्नोज इत्यादि, जिसके कारण से आम में फूल और फल झड़ने लगते हैं। तो आम में फूल और फल झड़ने के पीछे एक प्रमुख कारण वातावरण में नमी की कमी है। तापक्रम अधिक हो जाने के कारण वायु में आर्द्रता कम हो जाती है। सूखे क्षेत्र में फल झड़ने के पीछे यह प्रमुख कारण है। साथ ही तेज हवा चलने के कारण और ओलावृष्टि के कारण भी आम में फूल और फल झड़ते हैं। दोस्तों, आम में फूल और फल बनते समय यदि आम के बगीचों की गहरी जुताई कर दी जाए तो इस कारण से भी आम में फूल और फल झड़ते हैं। दोस्तों, चलिए अब बात करते हैं कि आम में फूल और फल झड़ने की समस्या का प्रबंधन कैसे किया जाए। आम के बगीचों की अच्छी देखभाल के द्वारा फूल और फल झड़ने की समस्या को कम किया जा सकता है। आम के बगीचों की नियमित सिंचाई के साथ साथ आम के पेड़ की पॉलीथीन मल्चिंग के द्वारा नमी की कमी को दूर किया जा सकता है। दोस्तों, आम के बगीचे में खाद और उर्वरक का नियमित व संतुलित उपयोग से भी इस समस्या को कम किया जा सकता है।
दोस्तों, आम के छोटे फल गिरने से रोकने के लिए प्लानोफिक्स नाम के हार्मोन का एक एम एल तीन लीटर पानी में अच्छी तरीके से घोल बनाकर छिड़काव करें। छोटे आम के फलों को गिरने से रोकने के लिए आप टू फोर डी नाम के दवा का दो ग्राम प्रति सौ लीटर पानी का घोल बनाकर भी आम के पत्तों पर छिड़काव कर सकते हैं। दोस्तों, आम में सिंचाई का उचित प्रबंधन करके भी फल और फूल झड़ने की समस्या को कम किया जा सकता है। आम के फल जब मटर के दाने के बराबर हो जाए तो सिंचाई बाग में प्रारंभ कर देनी चाहिए। उससे पहले आम के बगीचे में सिंचाई नहीं करनी चाहिए, अन्यथा आम के फूल और फल झड़ सकते हैं। दोस्तों, आम के फल जब मटर के दाने के बराबर हो जाए तो आम के बगीचे की मिट्टी में नमी हमेशा बनी रहनी चाहिए। दोस्तों, आम में फूल झड़ने के पीछे एक प्रमुख कारण चूर्णी लासिता रोग है, जिसे पॉडरी माल्डू भी कहते हैं। इस रोग से प्रकोपित आम के फूल में सफ़ेद जालीनुमा आकृति दिखाई देती है। इस रोग की रोकथाम के लिए आम में मंजर आने से पूर्व सल्फेक्स नाम की दवा का दो ग्राम प्रति लीटर पानी में घोल बनाकर पूरे पेड़ पर छिड़काव करना चाहिए। जब आम के पेड़ पर पूरी तरीके से फल लग जाए तो इस रोग के प्रबंधन के लिए हेक्साकोनाजोल नाम की दवा का एक मिलीलीटर प्रति लीटर पानी में घोल बनाकर पूरे पेड़ पर छिड़काव करना चाहिए। जब तापमान 35 डिग्री से ज़्यादा हो जाए तो इस रोग की उग्रता में अपने आप कमी आने लगती है। दोस्तों, आम के पेड़ में प्रायः जिंक, कॉपर और बोरॉन की कमी देखी जाती है, जिसकी पूर्ति के लिए आप 50 ग्राम जिंक सल्फेट की मात्रा, 50 ग्राम कॉपर सल्फेट और 20 ग्राम बोरेक्स प्रति साल प्रति पेड़ की दर से डाल सकते हैं। आम में फूल और फल झड़ने से रोकने के लिए आप एन पी के नौ सत्ताईस अठारह, जो कि एक घुलनशील खाद है, का उपयोग कर सकते हैं। ये सल्फर और बोरॉन के गुणों के साथ आता है। इस घुलनशील खाद को आप पाँच ग्राम प्रति लीटर पानी में अच्छी तरीके से घोल बनाकर पूरे पौधे पर छिड़काव करें। दोस्तों, आम में फूल और फल झड़ने के पीछे एक प्रमुख कारण गुम्मा या गुच्छा रोग भी है। इसमें फूल गुच्छे के रूप में हो जाते हैं। आम के पौधे में गुम्मा या गुच्छा रोग से बचाने के लिए रोग ग्रसित पुष्प की मंजरों को 30 से 40 सेंटीमीटर नीचे से काट देना चाहिए। गुच्छा रोग के अधिक प्रकोप होने पर नेप्थलीन एसिटिक एसिड, जो कि बाजार में प्लानोफिक्स के नाम से आती है, का 900 ml प्रति 200 लीटर पानी में अच्छी तरीके से घोल बनाकर पूरे पेड़ पर छिड़काव करना चाहिए।
दोस्तों, आम में मिलीबग और हॉपर कीट आम के फूलों से रस चूसकर उसे कमज़ोर बना देते हैं, जिससे कि मंजर झड़ जाते हैं। इन कीटों की रोकथाम के लिए आप इमिडाक्लोप्रिड नाम की दवा का एक मिलीलीटर दो लीटर पानी में अच्छी तरीके से घोल बनाकर पूरे पेड़ पर छिड़काव करें।